आज हम सुजुकी Gixxer250 का गियर शिफ्ट इशू के बारे में कुछ डिटेल में बातें करेंगे। सुजुकी Gixxer250 में hard gear shift, improper shift, false neutral, down shift करते वक्त थर्ड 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 करके लाउड नॉइज, इन सब का कंप्लेंट बहुत सारे लोगों के पास से आता है। इस व्हीकल का गियर शिफ्ट के ऊपर मेरे चैनल में इससे पहले भी एक वीडियो डाला हुआ है, आप ज़रूर उसे सर्च करके देख सकते हैं। पर फिर भी मेरे और भी बहुत सारे जो वीडियोस है उनके ऊपर कमेंट सेक्शन में लोग आके कमेंट करते हैं, लोग पूछते हैं कि Gixxer250 का हार्ड गियर शिफ्ट के बारे में क्या, उनके बारे में कुछ बताइए, वो कैसे सॉल्व करें। इसलिए इस इशू को रीएड्रेस करने के लिए मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाया जाए और इस वीडियो में हम पॉइंट कर करके सोल्यूशन बताएंगे, जिससे कि Gixxer250 का हार्ड गियर शिफ्ट इशू 90% तक रिजॉल्व हो जाएगा। पहले हम मोस्ट इग्नोर्ड एंड ओवरलुक्ड चीज़ों से शुरू करके यूजुअल थिंग्स के तरफ जाएंगे। फर्स्ट जिस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे, जिस विषय के बारे में हम बात करेंगे, वो है rear wheel alignment. Rear wheel का जो अलाइनमेंट है ये कभी भी आप अनट्रेन्ड किसी से छेड़छाड़ मत करवाइए। सर्विस सेंटर में जब आप काम करवाते हैं तब भी इसकी प्रिसिशन के ऊपर आप ज़रूर ध्यान दीजिए। सर्विस हो जाने के बाद आप सेंटर स्टैंड में लगा के रियर व्हील को घुमा के देख लीजिए कि व्हील अलाइनमेंट एकदम सटीक है कि नहीं, एकदम प्रिसाइज है कि नहीं। वैसे तो सर्विस सेंटर्स में रियर व्हील का अलाइनमेंट एकदम स्केल नाप के किया जाता है, पर फिर भी ये आपको चेक करके लेना है। रियर व्हील का अलाइनमेंट एकदम प्रिसाइज होना चाहिए। सेकेंड है चेन स्प्रॉकेट। चेन स्प्रॉकेट का जो डिस्क है वो चेन स्प्रॉकेट का डिस्क मिसअलाइंड है कि नहीं, वो टेढ़ा है कि नहीं, इसके ऊपर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर उसमें कुछ मिसअलाइनमेंट दिखाई दे या वो टेढ़ा लगे जब चेन घूम रहा हो, तब आपको देखते ही पता चल जाएगा कि जो चेन स्प्रॉकेट का जो डिस्क है वो टेढ़ा है कि नहीं, मिसअलाइंड है कि नहीं। इसे भी प्रॉपरली अलाइंड होना चाहिए। चेन प्रॉपरली टाइटन होना चाहिए, ना ज़्यादा लूज ना ज़्यादा टाइट, एकदम प्रॉपरली जैसे होना चाहिए एज पर सुजुकी रिकमेंडेशन वैसे ही होना चाहिए चेन का टाइटनिंग। ये हमको ध्यान में रखना पड़ेगा कि ये फाइनल ड्राइव चेन है, तो इसके लिए इसका प्रॉपर शेप में होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए इस फाइनल ड्राइव चेन को आप सुपर क्लीन करके रखिए। सुपर क्लीन मतलब कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव कुछ से आप इसे साफ करेंगे ऐसा कुछ नहीं है। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रोडक्ट हमेशा चेन क्लीनिंग के लिए कारगर साबित नहीं होती है, ये मेरे चैनल में दिखाया हुआ है। आप चेन क्लीनिंग के लिए WD-40 का इस्तेमाल कीजिए। WD-40 जो है ये वाटर को डिस्प्लेस करता है, वाटर से फाइनल ड्राइव चेन की अंदर की पुर्जों को प्रोटेक्ट करती है, फाइन ल्यूब्रिकेशन इसके द्वारा हो जाती है। तो फाइनल ड्राइव चेन को एकदम सुपर क्लीन करने के लिए और कोई भी कंटामिनेंट चेन से।
दूर रखने के लिए W D forty is the best. W D forty से चेन को सुपर क्लीन कीजिए और फाइनल ड्राइव चेन को प्रॉपरली लुब्रिकेट भी कीजिए। डब्ल्यू डी फोर्टी से आप पहले क्लीन कर लीजिए, उसके बाद डब्ल्यू डी फोर्टी को पूरे कपड़े से सुखा लीजिए, एकदम ड्राई कर लीजिए। उसके बाद उसमें आप कोई भी एक प्रीमियम चेन ल्यूब डाल के चेन को लुब्रिकेट कर दीजिए। इसके लिए आप लिक्विमोली का चेन ल्यूब का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आता है shifter related parts. Gear shifter से related each and every joint and junctions को आप सुपर क्लीन रखिए एंड प्रॉपरली ल्यूब्रिकेट करके रखिए। सुपर क्लीन मतलब कि ये नहीं आप उनको खोल के डिसअसेंबल करके उसको क्लीन करने की कोशिश करें, या उनका जो रबर का सीलेंट होता है, रबर का जो कैप होता है या हाउसिंग होता है, उन सबको हटा के आप क्लीन करने की या ल्यूब्रिकेट करने की कोशिश करें, ऐसा नहीं है। रबर हाउसिंग को, रबर कैप केसिंग्स को हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ऊपर से सूखे कपड़े से एक बार अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिए और डब्ल्यू डी फोर्टी का स्प्रे उसमें इस्तेमाल कीजिए, तो वो क्लीन भी हो जाएगा, कंटामिनेंट फ्री भी हो जाएगा, रस्टिंग एजेंट फ्री भी हो जाएगा और फाइन एंड माइल्ड लुब्रिकेशन भी उसमें हो जाएगा। और लुब्रिकेशन के लिए कोई हाईफाई लुब्रिकेंट भी ज़रूरत नहीं है इन सब जॉइंट्स एंड जंक्शंस के लिए। डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे ही यहाँ पे सब कुछ कर देगा, चाहे वो क्लीनिंग हो या लुब्रिकेशन। नेक्स्ट आता है क्लच लीवर का free play adjustment. Clutch lever का फ्री प्ले एडजस्टमेंट के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल में डाला हुआ है, आप ज़रूर उसको सर्च करके देखिए कैसे क्लच लीवर का फ्री प्ले एडजस्ट किया जाता है। और वो वीडियो आप ना भी देखें तो भी सुजुकी का जैसे रिकमेंडेशन है, जैसे सुजुकी का यूजर मैनुअल में दिया हुआ है, उससे रेफर करके, उससे रेफरेंस लेके आप क्लच लीवर का जो फ्री प्ले है उसे एडजस्ट कीजिए। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज है, बहुत सारे जो पुराने राइडर्स है उनके लिए ये बात बहुत ही ज्यादा लागू होती है। हाफ क्लच में कभी भी व्हीकल मत चलाइए और ब्रेक लीवर के ऊपर हाथ या पैर रख के उसे थोड़ा सा दबा के कभी भी व्हीकल को मत चलाइए। तो ये जो पॉइंट्स के ऊपर हम बात किए, अगर ये सब आप मेंटेन करें तो सुजुकी Gixxer250 का हार्ड Gear Shift Issue 90% तक रिजॉल्व हो जाएगा, दिस इज गारंटीड. तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए लेट्स टॉक विद चंदन। नमस्कार।